हेलो दोस्तों मेरा नाम सूरेश तो यह गाड़ी में ओईल खाने का प्रोब्लम है और आपके पास भी फूल स्टोग गाड़ी रहेगा और आपका गाड़ी ओईल खा रहा है तो इसको कैसे चेक करना है कैसे ओईल लेबल करना है इसके बारे माज बताने वाला हूँ और क्या- सद्सक्राइब इसके पासे सब्सक्राणकर गungरी मिश्राइब लेभले खुंक कि यहां पर देखो फूरा बंज में करना है कि यहां से लेबल कर रहे थे अधंड़ा गरम करें लेबल करने से यहां पर घेड के यहां पर पूरा ओइल ढूंब जातास आधा हुझे को लिखता थे यह आधा हुझा है तो यह प्राइबел करने के वएशे से अइसा होता है अब बात करेंगे ओईल किस कारण से खाता है स records एग से इसका यी निकाला और इसे में फोड़ा भी भी नहीं आपके गाड़ी का चेक करना और खाएं के नहीं खा रहा है तो सब से पहले आपको गेज निकालना और चेक करना है और कितने पे यहां पर हाई लेबल है यहल पे तो आपने और चेंज किया और आपका गाड़ी 5000 किलोमेटर चलना चीए आप कौन सा कंपनी का उपर रहता है किलोमेटर कितना चलेगा तो हम लोग यहां पर बजाच पर्फॉमस दालते हैं जो 5000 किलोमेटर तक चलता है पांच फिलोमेटर पर चलने के बाद ऑईल यहल टक आ जाता है कितना भी लोकल में चलाएंगे गाड़ी इल तक आ जाता है वह 5000 किलोमेटर चल गहाते है अ में मैंको और अपने कोन सा इल यो डाल रहे हूर और आपका पा disruptी चल रहा है छो कि तो समझ जाओ आपका ओयल खा रहा है और आपने कौण सा ऐल दाला उसके उपर है तो अभी ये फ्ल भूई तो मोलत्यृ दाले थे नियुक्ड ऐल स्कूल और चलता है एक Birthday दे और पांस जार ठीलो हर दस दिन में लेबल कर देते हैं तो यहां से लेबल करते हैं उसके वैए से यह सब प्रॉब्लम आ चुका है यहां पर और लिकी जो रहा है और हर महीने टैपेट कबर का ओर रिंग चेंज करते हैं इनके पाफ बजट नहीं है ब्लॉग का काम करने के लिए और ज्यादा प्रॉब्लम कब बढ़ गया जब बार बार ओयल कर रहें तब हर 10 दिन में 15 दिन में टॉक अप कर रहें ऐल को तो इनका ऐसा प्रॉब्लम आ गया है पुरा टैपेट कबर के यहां पर पूरा ओयल हो चुका है अब है अभी आपको ओयल करना है आप अच्छा कंपनी का ओइल डाल दे और आपको लेबल करना है और आपका खा रहा है तो यह और यह के बीच में लेबल करना है जब भी आपको लेबल करना है यहां से लेबल करना है राइट साइड से उपपर से ओइल नहीं डालना है उपपर से ओइल दालोगे तो और प्र कर나라 आइलमा आई गसętष आपको नहीं करना है यह पर करोगे जो उसके अंदर इस्ट्रा आपको पता नहीं चिलेका कितना आइल है ऑज्योग वह तो कि सकते सोऊ fighter तो पर नॉपसान होता है ज्यादा जाने से व्यक्त मैं अग्ला को फर्फन के आराब। गरम छोनी के वैसे आपने उपर से ओयल डाला जो वाल के अंदर और वह खराब हो जाता है तो यह बाइस सब यहादा भी ऑइस डाल देते उसके वैसे इस रगल चुका है और यहाँ पर वह हो चुका है कि यहां पे आप देख रहे हूं यहां पे प्योगा है यहां पे आने का मतलब आपका कारबे टर से ऐल जाएगा ब्लॉक्ट के अंदर और उसमें ज्यादा कारबनाण वह गार और कार्बनतल से और अगर आपका डंमेज होई गाउम плох को उसे और ऩुसक्रस पर आने का कारण एक है आपने ज्यादा ओइल डाला तो उपर आया यह तो कलच कवर के अंदर रिले फॉल रहता है उस उख हराब होनी के वाई से भी यहां पर आता है कर अभि अपने इंजन में ज्यादा ऊइल डाल दिया हाई लेबल के उपर कर दिया तो यह जो पाइप दिख रहा है हि göster से डायरेक है एर फिल्टर में चले आता है और ओकार्बेटर के थूरू दा miej को इंदर आता है और पिशतन ऊपर कर बॉस्त हता है तो कारबन आने कोएसे ब्लॉक डैमेज होता है उसके अंदर पूरा कारवन गुमता है और ज्यादा होने के वादे से कॉम्प्रेसर वीग भी होता है बहुत सारा मतब पिक भी नहीं लेता है बहुत सारा इसा प्रॉबलम हो जाता है जिससे गाड़ी वालों को बहुत तकलिव होता है तो मैं बस यह कीलेका ऑइल कैसे लेवल आपको करना है अब का यह गाड़ी सब्सक्राइब करना है और कभ़ोगो निकालना है यह तो आप बार बार लेवली करते रोगे पार नहीं करोगे तो फर्स्ट टाइम अपने चेंज किया और अपने 2000 किलो मेटर 3000 किलो मेटर चला आया गाड़ी को अरो ओइल जो ऑफने दाला है 5000 किलो मेटर का ओईल है तो आपका 3000 किलो मेटर पर ऑईल पर आ गया है तो आपको ना यहल और यहस के बीच में लेबल करना है उससे आपका एक फाइदा होगा उपर उइल जाएगा नहीं ताह पे यहां पे उपर उइल जाएगा नहीं एर पाइप से फिल्टर के यहां पे जाएगा नहीं और तुमारे ब्लॉक में कुछ कार्बन ज्यादा जमा नहीं होगा जिसे आपका ब्लॉक खरब नहीं होगा कि ने तो आपने ज्यादा डाला हाई लेबल किया कि एयर फिल्टर से आएगा और ब्लॉक के अंदर जाएगा उससे ज्यादा कारवन फेलेगा और फाने का प्रॉब्लम चालू हो जाएगा जो तीन हजार में आपका चल रहा है वह आपका दो हजार चलने लगेगा दो हजार तो आपको लेबल तभी करना है जब आपके गाड़ी में यहां से दालना है उपर से नहीं दालना है कितने बार लेबल करना है जब तक आपका गाड़ी शव्यार किलोमेटर चल नहीं जाता है वह जब आपका गाड़ी शव्यार किलोमेटर चल जाएगा तो आपको निकाल देना है तो जो गट हो जाएगा उसके वैसे आपका कलनच-पड consider भी बहुत सरा दिक्कत आएगा गाड़ी में वह काला होने के बाद आपका टाइमिंग चैन फराब करेगा अईसे बहुत सारा कारण है जो मैं वीडियो में बहुत बढ़ा करके नहीं बता सकता हूं च्रचरन पर आपको जब भी आपका पर आईल खाने का प्रॉबलम तो आपको यह चाहरेयल के बीच में रखना है और जो कंपणी का आप उयल कितना कि कुलमेटर चलने वाला उसकी हिसाब से आपको भी चेंज कर देना है तो ऐसे बहुत सारे मेकेनिक है वह स्रीप बोलते हैं आप लेबल करो लेबल करो लेबल करते करते हैं तूरा इदम खराब हो जाता है जो वाल का जो गाइड रहता है वह भी खराब हो जाता है और ज्यादा डालने से फिर ओल खराब होता है गाइड खराब होता है फिर हो एड भी बदली करना पड़ता है ऐसे बहुत सारे कारण आते हैं और लेबल में तो आपको मैं सही तरीके से बता दिया हूं किस तरह से आपको करना है उस तरह से आपको लेबल करना है आप कौन से कंपनी का ऑइल डाल रहे उसके उपर है तो दोस्तों आपका गाड़ी नया है और ऑईल आप बराबर 5000 पर चेंज करना है आपको और ऑईल नहीं खा रहा है यहल पर आ जा रहा है तो आपका 5000 किलोमेटर चल जाता है 45 दिन में तो आपको ऑईल चेंज कर देना लेबल नहीं करना है जब भी आपका ओईल यल पर आएगा और 5000 किलोमेटर चल जाएगा तो आपका ओईल को निकाल देना है और लेबल नहीं करना है लेबल करोगे तो आप ज्यादा एक प्राब्लम चालू हो जाएगा तो आपको तो बस टाइम पे ऑईल चेंज करना है और उसके सिवा कुछ नहीं करना है तो बहुत सारे मेकनिक अलग अलग तरिकेस बताते हैं उसके बाद उनको प्राब्लम होता है तो बस मैं प्राब्लम का सलूशन चाहता हूं आपके गाड़ी का ज्यादा नुकसान ना हो तो यह वीड बढ़े दो तो